नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल में। दोस्तों आज की वीडियो में हम आपको एक ऐसी जानकारी देने वाले हैं जिसे सुनकर आप यकीन मानिए चौंक जाएंगे। दोस्तों अगर आप भी ATM कार्ड यूज़ करते हैं या Credit Card यूज़ करते हैं तो ये जानकारी आपके लिए ही है। आपसे रिक्वेस्ट है इस वीडियो को पूरा देखिए, क्योंकि भारत के अंदर अब ATM कार्ड और Credit Card बहुत जल्दी बंद होने वाले हैं। दोस्तों वो कौन से कार्ड हैं जो बंद हो जाएंगे और वो क्या कारण है, उसके लिए आपको इस वीडियो को देखना बहुत ज़रूरी है। दोस्तों RBI ने अब Mastercard और American express, जो कि ये दो कंपनीज़ हैं जो इंडिया के अंदर ATM कार्ड प्रोवाइड करती हैं या Credit Card प्रोवाइड करती हैं। आप भी अपने ATM कार्ड को देखेंगे तो उसके ऊपर Mastercard लिखा होता है या फिर American express लिखा होता है या फिर वीज़ा लिखा होता है। लेकिन यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि Mastercard और American express जिनके कार्ड के ऊपर लिखा होता है, इन्हीं कंपनीज़ के बारे में हम बात कर रहे हैं। और ये जो इन, आपके डेबिट कार्ड थे या Credit Card थे वो आने वाले समय के अंदर बैन हो जाएंगे, क्योंकि RBI ने ये जो कंपनीज़ हैं Mastercard या American express, आपको यहाँ बता दें कि अमेरिकन कंपनी है और अमेरिका कंपनी ही इन सारी सर्विसेज को ऑपरेट करती है और सारा डाटा अमेरिकन सर्वर सर्वर के अंदर स्टोर करती है। तो RBI ने उनसे कहा था, इन कंपनी से जो कि Mastercard और American express जो कंपनी है, इनसे कहा था कि आप हमारे भारतीय यूज़र्स का डाटा इंडिया में ही रखिए, आप अपने अमेरिकन सर्वर में मत ले जाइए। ऐसी आप व्यवस्था कीजिए कि हमारे यूज़र्स का डाटा यहीं पर रहे और आपको इंडिया में रहकर ही उनको काम करना चाहिए। लेकिन उन्होंने अभी इस बारे में मना कर दिया है और उन्होंने ऐसा कहा कि हम अभी इस तरह की कंडीशन में नहीं है या हम इस तरह की व्यवस्था नहीं कर सकते। तो RBI ने संज्ञान लेते हुए क्लियर कर दिया कि जो अब आने वाले समय में Mastercard या Credit Card जितने भी इशू होंगे वो अब नहीं किए जा पाएंगे। यानी कि अगर अभी तक आपके पास Mastercard या American express के Credit Card या डेबिट कार्ड मौजूद थे तो अभी तो आप इसका यूज़ कर पाएंगे, लेकिन अब जो नया अकाउंट जो खुलेगा तो उसको Mastercard और American express अब नहीं मिलेगा, यानी कि उसके ऊपर पूरी तरह से रोक लगा दी गई है। और हो सकता है कि आने वाले समय में अगर अमेरिकन कंपनीज इंडिया के अंदर व्यवस्था नहीं करती इंडियन यूज़र के डाटा को रखने के लिए, तो हो सकता है कि इस तरह के जो Mastercard और American express की जो सर्विसेज है वो अभी अगर हम लोग जो ले रहे हैं, यानी कि अगर आपके पास अभी भी Mastercard या American express के जो डेबिट कार्ड या Credit Card मौजूद हैं तो हो सकता है आने वाले समय में उस पर भी रोक लग जाए। तो दोस्तों ये बहुत बड़ी न्यूज़ है, क्योंकि इंडिया के अंदर 70 से 80 करोड़ लोग ATM या डेबिट कार्ड को यूज़ करते हैं और उनमें से बहुत बड़ी तादाद उन लोगों की है जो Mastercard वाले डेबिट कार्ड को यूज़ करते हैं। तो दोस्तों ये जानकारी आप तक पहुंचाना बहुत ज़रूरी था। कैसी लगी आपको जानकारी प्लीज़ हमें कमेंट करके बताइए। अगर अच्छी लगी तो इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों परिवार के साथ उसे शेयर कीजिए ताकि उन्हें भी इसकी जानकारी मिल सके। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। आपकी स्क्रीन पर सब्सक्राइब के लाल निशान पर टच करके और उसके बाद घंटे के निशान पर जरूर टच कीजिए ताकि आपको हमारी बनाई हुई नई नई वीडियो लगातार मिलती रहे। ये बिल्कुल फ्री होता है और आप इससे ज़्यादा से ज़्यादा फायदा उठा सकते हैं। तो अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद।